प्रेश होता हो सादर नमशकर जहे माकाल का पुरान की कथा सुनने से आपका जो चिद्ध है उसके शुद्धी होती हो और आपका मन जो है वो निर्मल हो जाता है वाशकाल में एक गाउं में बिंदुक नाम का एक ब्रामन रहता था वो बड़ा ही अधर्मी दुरात्मा महापापी था उसके इस्त्री भी बहुत सुन्दर थी जिसका नम चंचुला था वो हमेशा उत्तम धरम पालन के कामों में लगी रहती थी लेकिन उसका जो पती था वो वैश्य वरिती में लगा रहता था कुछ समय के बाद वो अपने पती से प्रभावितों के वो भी बुरे कर्मों में लग गई कुछ समय आने के बाद बिंदुक जो है वो मर गया और नरक में गया और दुख भोगने लगा अपने बेटों के साथ अपने घर में रहती थी ल यही तो तब है तब कठिन तो जरूर होता है लेकिन हमेशा तब का फल जो होता है वो मीठा होता है पर चंचुला किसी पर्व पर एक पुन्ने स्थान पर गई मा तीर्थ में शनान किया अपने बंधु जनों के साथ यत्र तत्र इधर हुदर घूमने लगी तो वहीं एक आयम लोग में उन्हें बहुत बुरी तरह से प्रतार ना यानि कि कष्ट मिलते हैं यह सुनने के बाद चंचुला जो है वो डर गई कहा जाते हैं ना कि अपने कर्मों का फल हर इंसान को भुगतना पड़ता है देव रिशी मनुशिक कोई भी क्यों ना हो उसे अपने कर्मो का फल तो भुगतना ही पड़ता है ब्रहमन की मुझ से इस तरह के वेरागी बाते सुनकर चंचुला और डर गई कुछ अनमीक के बाद चंचुला उस ब्रहमन के पांस गई और बोलने लगी कि है ब्रहमन मैंने तो बहुत सारे बुरे करम किया है मुझे मेरे उधार का कोई रास्ता दिखाई है तो ब्रहमन ने उसे श्रीव पुरान के कथा पढ़ने और सुनने के लिए कहा और वो उस कथा को सुनती थी बड़े भाव से तो ब्रहमन ने एक बारी का कि चंचुला तुम बड़े सुभाग्यशा दियो जो भगवान शंकर की क्रिपाश से तुम्हें बड़े पंशुउ पुरान की कथा सुनने को मिली और तुम्हें अपनी गल्ती स्विव पार्वतिजे के शरण में जाो शुपुरान को पढ़ते रहो, सुनते रहो और भगवान तुम्हारे सभी पापों को शमा करेंगे दिव्य मुक्ती मिलेगी तुम्हारा चित जो है व पर चंचुला ने ब्रहामन के मुक्ष से और शीव पुरान सुना भक्ति ज्यान किया अपने विराग्य को बढ़ाया मुक्ति देने वाली इस कथा को सुन करके वो जो है क्रितार्थ हो गई मुक्ष को उसने पाया चान में बैटके शीव पूरी चली और मा शीव पार्वती ज सेवा करने लग गई उनके पास रहने लगी एक पार उनने मा से कहा कि मेरे पती की सवस्था में है तो मा क्योंकि मेरे पती जो है बहुत वैश्यागामी थे तो मा ने उनका पती किस नरक में है उस बारे में बताया है तो उसने कहा मा मेरे पती पर भी क्रिपा करिए और उसे इसने नक से निकाली है तो मा पारवती की कहने पर उसका जो पती पिशाज बन चुका था उसे भी शिव पुरान सुनाया गया पिशाज बना वह भी अपनी पत्नी के साथ क्रितार्थ हो करके पुरान की कथा करते वे भगवान शिव पारवती जी की पूझा करते वे शिव धा पहुआचा भगवान शिववा देवी पार्वत्ती ने उसे पार्षत बनाए अपने और दोनों पत्ती पत्ती सुख पूर्वक रहने लगे। मा शिम्भू प्रिया है, सगुनो और निर्गुना है, पार्वत्ती प्रक्रती की पोशक है, सब सुखों को देने वाली है, हर हर महादेव, घर घर महादेव, अपने सावन महा को बिताएं।